हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. दोस्तों रिसेंटली जैसा कि आपको पता है एग्ज़ाम हुआ UPSC Prelims, तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के कौन से क्वेश्चन आए हैं और हमने जो कवर किया है, बहुत से बच्चों ने हमारे साथ साथ इतनी मेहनत की है, तो उनको उससे क्या बेनिफिट हो सकता है या किस टाइप के क्वेश्चन है और हमने कैसे कवर किए थे, क्या हम उसी लाइन के ऊपर जा रहे हैं, तो ये सारी बातें आज डिस्कस करेंगे दोस्तों। सो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। जो फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कौन सा जो है इनमें से ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म है? Aarogya Setu, CoWIN, DigiLocker, Diksha. One and two, two three four, one three four, one two three four. अब यहाँ पे अगर हम दोस्तों ये बात करें तो आरोग्य सेतु, कोविन ये तो काफ़ी न्यूज़ में थे, बट डिजी लॉकर, दीक्षा ये इतने ज़्यादा उस एंगल से न्यूज़ में नहीं थे, because open source के वजह से ही ये दोनों न्यूज़ में थे, है ना। सो, यहाँ पे अगर हम बात करें दोस्तों तो ये चारों के चारों ओपन सोर्स है। ओपन सोर्स बेसिकली क्या होता है कि आपके पास सोर्स कोड होता है, है ना। मतलब आरोग्य सेतु है तो आपको अगर उसके अंदर कुछ इंप्रूवमेंट करनी है तो आप सोर्स कोड यूज़ करके उसके अंदर इंप्रूवमेंट कर देते हो। गवर्नमेंट अभी बहुत सी ऐसी काम कर रही है because government चाहती है कि विद the time ये इवॉल्व होते रहें, इनके अंदर इंप्रूवमेंट आती रहे, क्योंकि with the time cyber security भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है, है ना। सो, यहाँ पे अगर हम देखें दोस्तों तो हमने डीएनडी के अंदर जो अप्रैल के अंदर 2021, हालांकि क्या इस साल ये न्यूज़ में नहीं था? बिल्कुल था दोस्तों। जैन फेब के अंदर आपने गिटहब का न्यूज़ सुना होगा, वो भी ओपन सोर्स के लिए ही जो बहुत ज़्यादा इशू हुआ था। सो, यहाँ पे एक तो बात करते हैं कि फॉस्टी जी ओ वी गवर्नमेंट का इनोवेशन चैनल पी आई बी की ये न्यूज़ थी जो हमने कवर की। यहाँ पे आपको ओपन सोर्स के बारे में बताया गया, आरोग्य सेतु के बारे में बताया गया, एग्जाम्पल हमने ली थी। बट यहाँ पे अगर हम बात करें then जून की, तो वहाँ पे हमने कोविन के बारे में open source version to be provided to fifty nation, ये प्रधानमंत्री ने बोला था। तो यहाँ पे कोविन और ये, लेकिन इससे हमारे दो ही यहाँ पे सॉल्व होते हैं। सो it means के हमारे पास या तो ये होगा या ये होगा, तो दोनों में से यहाँ पे आपको चूज़ करना था। बाकी जिन्होंने थोड़ा सा आइडिया लगाया हुआ, कुछ लोगों ने मे बी यहाँ पे फोर्थ को पिक किया होगा, कुछ ने हो सकता है वन को भी पिक किया हो। सो, ये था दोस्तों। तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट हमें हेल्प मिलती थी। बाकी दोस्तों आपकी किस्मत के ऊपर और उस टाइम के ऊपर, because यहाँ पे बैठे एज ए टीचर मैं अगर बोलूँ कि ये लॉजिक लगता था, इसके अंदर ये था, तो आप समझो एक स्टूडेंट और टीचर के अंदर क्या डिफरेंस होता है। जब टीचर, जब हमारे पास जब क्वेश्चन पेपर आता है तो हम ठीक है फर्स्ट गो के अंदर जो एज ए स्टूडेंट ही हम उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं कि जो हमें लगता है कि ये वाली एक्सट्रीम है उसको एलिमिनेट कर दो और ये ये स्टेटमेंट हो सकती है। उसके बाद हम कुछ सोर्सेस देखते हैं कि हाँ भाई क्या, और जो हमने कवर करा है वो तो है ही है, और न्यूज़पेपर के अंदर हमें क्या इस जो हमने आंसर पिक किया है इसका एविडेंस क्या मिलता है।
सो, यहाँ पे टीचर का लॉजिक और स्टूडेंट का लॉजिक बहुत अलग होता है। स्टूडेंट के लॉजिक के अंदर तो वहाँ पे आप देखो इतना प्रेशर है आपके ऊपर, है ना, तो अगर मैं यहाँ पे बैठूँ कि ये आप यहाँ से पिक कर सकते थे, इस तरह घुमा के कर सकते थे, तो वो स्टूडेंट की लाइफ के अंदर वहाँ पे इतना प्रेशर है, इतने स्टूडेंट है और आपने सब कुछ पढ़ना है। मैंने तो चलो ठीक है साइंस एंड टेक पढ़ा रहा हूँ तो मैं साइंस एंड टेक के ऊपर ही फोकस करता हूँ, बट आपने सब कुछ पढ़ना है तो इतना नहीं हो पाता। सो बहुत बार क्या होता है कि बच्चे सोचते हैं डीमोरलाइज हो जाते हैं कि टीचर ने बोल दिया कि ये वाला बड़ा सिंपल था, ये यहाँ पे आपने ऐसे सॉल्व करना था। ऐसी बातें नहीं है, because मुझे पता है कि एग्ज़ाम के अंदर जो इनडायरेक्टली घुमा फिरा के हम एलिमिनेशन टेक्निक यूज़ करते हैं, जिसके अंदर हमें लगता है कि हाँ इस इंफॉर्मेशन को यहाँ यहाँ पे यूज़ करके कॉम्प्लेक्स तरीके से उसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे पढ़ाना आसान है, लेकिन एग्ज़ाम के अंदर वो चीज़ परफॉर्म करना मुश्किल है, टाइम भी बहुत कम होता है। सो, इसीलिए आपने ये मानना है कि अगर गलत हुआ है, कुछ क्वेश्चन गलत होते हैं, ऐसा है ही नहीं कि हो ही नहीं सकता कि आपको जितना आता है वो हंड्रेड परसेंट आप ठीक करके आओ। कुछ गलतियाँ होती हैं और वो हर हर साल होती है, उसको आप एलिमिनेट नहीं कर सकते, कम ज़रूर कर सकते हैं बट हम उसको ख़त्म नहीं कर सकते। सो, ये कुछ चीज़ें हैं। दूसरा दोस्तों, क्या जो क्वेश्चन है जो हम बोलते हैं इजी है, मीडियम है, डिफ़िकल्ट है, मैं इस कैटेगरी के अंदर किसी भी क्वेश्चन को डिवाइड नहीं करता। मेरा ये मानना है कि अगर आपको आता है तो आपके लिए वो ईजी है, अगर किसी को नहीं आता, मतलब उसने उस बार पढ़ा नहीं, तो वो उसके लिए डिफ़िकल्ट है। एक तो ये। दूसरा, हम इसको इस तरह से क्लासीफाई कर सकते हैं कि जो आप नॉर्मल पढ़ते हैं, है ना, जो हमारे पढ़े में से आ गया वो ईजी है। अगर आपने याद नहीं किया उसको तो फिर आपको ये समझना है कि ठीक है मैं सही ट्रैक के ऊपर तो जा रहा हूँ बट मुझे वो याद नहीं है, तो मुझे रिवीजन की ज़रूरत है। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद क्या करना है ये मैं लास्ट के अंदर इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। ओके, तो यहाँ पे अपना ये क्लियर, इवन हमने क्या डिजी लॉकर नहीं पढ़ा था, डिजी लॉकर भी पढ़ा था, लेकिन इस डिजी लॉकर के अंदर कोई भी ओपन सोर्स की हमने बात नहीं की, because जो सोर्स ऑफ इन्फॉर्मेशन हमने रेफर किए उसके अंदर ओपन सोर्स की वहाँ पे बात नहीं हुई। तो ये क्लेम यहाँ पे मैं बिल्कुल नहीं करूँगा कि हमने इसको कवर किया, डेफिनेटली नहीं किया। दीक्षा का अगर आप प्लेटफॉर्म के ऊपर जाओगे तो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर यहाँ पे सीधा लिखा है। तो हम बात करता हूँ मैं बार बार के अगर कुछ भी आप प्रिपेयर कर रहे हो तो आपने क्या करना है, सीधा उनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाना है, अबाउट अस या कुछ जो चार लाइनें उसके बारे में जो लिखी हैं उसके ऊपर आपने फोकस करना है। तो यहाँ पे लिखा हुआ था। ठीक है दोस्तों, ओके, तो चैलेंज के बारे में हमने पढ़ा था उस वीडियो के अंदर, तो ये सारी उसकी वो रही। तो सेकंड क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, वेब थ्री पॉइंट ओ के बारे में पूछा गया है। यहाँ पे पूछा गया है कि वेब थ्री टेक्नोलॉजी जो है वो जो लोग हैं अपना डेटा खुद कंट्रोल कर सकते हैं। Then उन्होंने बोला इसके अंदर ब्लॉकचेन यूज़ होती है, then collectively तो कॉरपोरेशन यहाँ पे यूज़ नहीं होती। तो दोस्तों इसका अगर हम आंसर देखें तो आंसर सारे बनते हैं। क्या हमने इसको कवर किया था? डेफिनेटली हमने कवर किया था। ये है दोस्तों प्रीमिक्स जैन जैन के अंदर हमने इसको कवर किया था वेब थ्री पॉइंट ओ को। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे मेरे हाथ से लिखा भी हुआ है ब्लॉकचेन। यहाँ पे अगर आप और बात करोगे तो डिसेंट्रलाइज वर्ड आपको मिलेगा। सो सारे के सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं, ठीक है। रिमूव द रोल ऑफ जो यहाँ पे अगर आप ये एग्जांपल देखोगे यहाँ से ही आपको पता चलता है। बेसिकली है क्या कि पहले वेब वन पॉइंट ओ आया जिसके अंदर क्या था, हम कंटेंट वगैरह देख सकते थे, पढ़ सकते थे इंटरनेट के थ्रू। Then two point ओ चल रहा है जहाँ पे हम अपना कंटेंट डाल रहे हैं, जैसे मैंने ये यूट्यूब पे वीडियो डाल दी तो ये हम कंटेंट डाल रहे हैं, हम ये मतलब लोग डाल भी सकते हैं इसके अंदर जो कंटेंट है। अब लेकिन यहाँ पे बहुत सी जो, जैसे मान लीजिए आपने को, कोई बायर है, कोई सेलर है, तो अमेजॉन का प्लेटफॉर्म है, उनके उसके साथ रजिस्टर करना है, तो ऐसी बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन है जिनके पास बहुत सा डेटा चला जाता है जो प्राइवेसी की दिक्कत आती है। तो उन्होंने बोला कि जो थ्री पॉइंट ओ है उसके अंदर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से होगा। जैसे आपको पता है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी फेमस हुई थी डिसेंट्रलाइज की वजह से, है ना। तो वहाँ पे लोग जैसे बायर और सेलर आपस में करेंगे, कोई बीच में मिडल मैन नहीं होगा, जिससे सिक्योरिटी भी बढ़ेगी, प्राइवेसी भी रहेगी, और यहाँ पे लोगों के पास कलेक्टिवली डेटा जो है वो रख, रखें, किसी एक के पास नहीं होगा। अगर इसी के ऊपर मैं देखूं तो यहाँ पे हमने एक क्वेश्चन किया था इसी लेक्चर के अंदर जो जनवरी 2022 के अंदर। यहाँ पे अगर आप देखोगे मैंने फर्स्ट स्टेटमेंट वेब वन के बारे में डाली, सेकंड टू के बारे में, थर्ड स्टेटमेंट देखो web three deliver decentralise and fair internet where user, where user control their own data. ठीक है दोस्तों, तो ये हमने स्टेटमेंट डाली थी और इसके स्टेटमेंट के बीच में से ही हमें दो स्टेटमेंट UPSC के अंदर मिल जाती है। UPSC क्या पूछता है दोस्तों, यहाँ पे बात करते हैं, हम्म, हम्म, तो यहाँ पे ये बोला people to control their own data, वही स्टेटमेंट से निकल के आता है। दूसरा कलेक्टिवली, ये वही स्टेटमेंट से निकल के आता है। ब्लॉकचेन के बारे में हमने इसके अंदर पढ़ा था, यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, ओके। तो ये दोस्तों था, तो यहाँ पे हमें इसका आंसर मिलता था। ये बेसिकली न्यूज़ में था जनवरी के अंदर, तो The Hindu की न्यूज़ थी, तो एक्सप्लेन किया था वेब थ्री उन्होंने, लेकिन हमने कुछ और सोर्सेज से भी वेब वन टू थ्री तीनों को एक्सप्लेन किया था डिफरेंट तरीके से। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ये वही स्लाइड है, यहाँ पे वेब वन के बारे में हमने डिस्कस किया था, टू के बारे में डिस्कस किया था, देन टू के इशू के बारे में डिस्कस किया था, थ्री के बारे में डिस्कस किया था। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं दोस्तों थर्ड क्वेश्चन की, reference to software as services. ठीक है, SaaS basically, SaaS buyer can customize their user interface and data field, पहली ये स्टेटमेंट है। दूसरी स्टेटमेंट ये बोलती है कि जो सास यूजर है वो एक्सेस uh, कर सकते हैं डेटा को कहीं से भी मोबाइल के थ्रू। तीसरी आउटलुक, हॉट हॉटमेल, याहू, ये मेल फॉर्म जो सास के हैं। अब ये क्वेश्चन डिफिकल्ट था because हमने कोई बहुत ज़्यादा न्यूज़ में नहीं था, ठीक है, अभी रिसेंट टाइम के अंदर कोई ऐसी न्यूज़ नहीं थी जिसकी वजह से हम इसको कवर करें। हालांकि हमने टेक्नोलॉजी के ऊपर बहुत कवर किया, हमने मैराथन सेशन के अंदर काफ़ी चीज़ें कवर की, बट यहाँ पे इस टॉपिक को हमने नहीं कवर किया।
सो, यहाँ पे अगर हम देखें तो फिर क्या ऐसे क्वेश्चन, तो ऐसे क्वेश्चन अगर आपको नहीं आते तो आपको छोड़ना पड़ेगा इसको। हालांकि यहाँ पे बेसिकली क्लाउड बेस्ड है, मतलब कि आपने सब्सक्रिप्शन ली सॉफ्टवेयर की, ठीक है, उस आपको खुद नहीं जनरेट करना पड़ा। मान लीजिए कोई कंपनी है, उसको अगर अदरवाइज सॉफ्टवेयर यूज़ करना है तो वो क्या करेगा, जैसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वगैरह भी आते हैं कुछ वर्जन उनके, तो वहाँ पे क्या होता है कि आपको खुद नहीं जनरेट करना, अदरवाइज़ आपको हार्डवेयर से लेके काफ़ी टीम रखनी पड़ेगी, उसको अपडेट करना पड़ेगा टाइम टू टाइम। तो आप क्या करते हो, पैसे देके उसको ले लेते हो, ठीक है, उसके बाद उसको यूज़ करते हो। तो आप कहीं मोबाइल से भी कर सकते हो, या फिर ये कुछ एग्जाम्पल है उसकी, ये भी ठीक है। बट यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट, अब यहाँ पे मैं बताता हूँ आपको कि दिक्कत क्या है। दिक्कत ये है कि कुछ स्टूडेंट ने, इंडियन एक्सप्रेस ने एक आर्टिकल छापा था, ये है दोस्तों 17 मई 2022। ये उन्होंने स्पेशली UPSC एसेंशियल्स की वजह से डाला था, वन वर्ड अ डे, जिसके अंदर सास के बारे में उन्होंने जिक्र किया। अब कुछ बच्चों ने ये इसको पढ़ा होगा तो वो कहेंगे कि ठीक है यार, हमारा किस्मत काम आ गई कि एग्जाम से कुछ पहले, क्योंकि बहुत से बच्चे एक महीना पहले छोड़ देते हैं। अगर आप देखोगे इस बार UPSC ने मई से काफ़ी जो करंट अफेयर भी उठाए, तो यहाँ पे लेकिन इसी के अंदर एक लाइन मेंशन की गई है इसी आर्टिकल के अंदर कि डिसएडवांटेजेस क्या हैं सास की। तो यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि लैक ऑफ कस्टमाइजेशन। तो इन्होंने मतलब अगर मैं इंडियन एक्सप्रेस के हिसाब से जाऊँ तो ये स्टेटमेंट जो है, है ना, वो गलत होती है, मतलब इंडियन एक्सप्रेस इसको सही मानती है। बट अगर हम बाकी जो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है सभी के ऊपर जाएं तो वहाँ पे ये आ, निकल के आता है कि आप कस्टमाइज़ कर सकते हो, ठीक है। Can I customize SaaS software, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे buyer can customize user interface to change the look and feel of the program as well as specific area such as data field. तो यहाँ पे बाकी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन तो ये बताते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये अगर बहुत बड़ी गलती है, मैं इसको छोटी नहीं मानता, स्पेशली जब एग्ज़ाम के पास आके इतना बड़ा, अगर ये UPSC इस सोर्स को मानती है तो चेंज कर देगी अपना आंसर, लेकिन बाकी सारे सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन जो है वो सारे स्टेटमेंट उनके हिसाब से ठीक है। तो अगर UPSC डी को मानती है, मान लीजिए अगर UPSC स्टेटमेंट को सही करती है, तो बहुत से बच्चों का नुकसान हो गया होगा इस आर्टिकल की वजह से। तो ऐसे ब्लंडर होने नहीं चाहिए अगर ये गलत होता है। अगर UPSC इसको ठीक मानती है तो फिर UPSC ने ब्लंडर किया या किसने किया ये बाद में सोचेंगे। बट बहुत बार ऐसा भी नहीं, अब एक जो याद है आप लोगों को, मैंने फ्यू मिनट सीरीज़ के अंदर कलर ब्लाइंडनेस के ऊपर टॉपिक पढ़ाया था, उसके अंदर भी उनका जो स्टेटमेंट थी वो गलत थी, ठीक है। इसके अलावा last year I guess corp corporation या कॉर्पोरेट सोसाइटी के उसे समथिंग ऐसा कुछ था, उसके अंदर भी उन्होंने गलती की, लेकिन नेक्स्ट डे उन्होंने उस गलती को मान लिया था। बट यहाँ पे अब पता नहीं उन्होंने बाद में किया या नहीं किया, मैंने ये देखा नहीं, बट स्टूडेंट का बहुत नुकसान हुआ होगा अगर UPSC इस स्टेटमेंट को गलत मानती है तो, ठीक है। ओके, तो सास के बारे में हमने देखा। अब बात करते हैं फ्रैक्शनल ऑर्बिटल बम्बार्डमेंट सिस्टम।
हर साल एक आधा क्वेश्चन ऐसा आता है जो इंडियन न्यूज़पेपर में बहुत ज़्यादा न्यूज़ में नहीं है, मतलब इंडियन मीडिया के अंदर इतना न्यूज़ में नहीं है, बट फॉरेन या किसी बहुत ही रेयर आर्टिकल है या फिर गार्डियन वगैरह उसके अंदर न्यूज़ में आ जाता है, तो वहाँ पे उसकी चर्चा होती है। ऐसा एक आधा क्वेश्चन हमें देखने को मिल जाता है UPSC के अंदर। इस बार भी ये बहुत ज़्यादा तो न्यूज़ में नहीं था, बट हाँ, फ्रैक्शनल ऑर्बिटल बम्बार्डमेंट सिस्टम, तो ये अब इसके अंदर हमने नहीं पढ़ा, ठीक है ना, मैंने पढ़ाया because ऐसी कोई वजह नहीं थी बहुत ज़्यादा। हालांकि चाइना की वजह से न्यूज़ में था, लेकिन अपने जो इंडियन एक्सप्रेस से लेके द हिंदू, इसमें कुछ बहुत बड़ी इसके बारे में बात हुई नहीं, चर्चा नहीं इतनी छिड़ी। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कि अब स्टूडेंट कई बार क्या होता है कि कई स्टूडेंट कहते हैं कि हम यार इसको अटैम्प्ट करेंगे, कुछ ट्राई करते हैं। ट्राई करने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, मेरे पास दो चीज़ें हैं। ऑर्बिटल बम्बार्डमेंट सिस्टम, एक तो ऑर्बिट की बात कर रहा है, दूसरा कुछ ना कुछ तोड़ने फोड़ने की यहाँ पे बात कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं जाऊँ तो पहले hypersonic missile is launch to space to counter asteroid approaching earth and explode in space. दूसरा है space lands on the planet after making several orbital motion. ये तो स्पेसक्राफ्ट uh, उस पर लैंड करता है, ये कोई बम्बार्डमेंट वाली कोई बात है नहीं। Spacecraft move along comet with the same speed places, ये भी कुछ बात नहीं है नहीं। Missile is put into stable orbit around the earth, deorbit over the target. तो ये मेरे पास दो स्टेटमेंट बनती है जो इस स्टेटमेंट को थोड़ा सा इससे मैच करती है, है ना। मतलब ऑर्बिट की बात हो रही है या कुछ ना कुछ तोड़ने की बात हो रही है। अगर मैं हाइपरसोनिक, अगर अब मैं एलिमिनेट करूं, ठीक है, हाइपरसोनिक मिसाइल जो है वो लॉन्च करेंगे, एस्ट्रॉइड को हम बम्बार्ड करेंगे। तो अगर आपको पता है कि यूएस का जो अपना नासा का डार्ट सिस्टम है एआईडीए, वो इससे कुछ मैच करता है इस स्टेटमेंट से, सो मोस्ट चांसेस हैं यहाँ पे ये स्टेटमेंट करेक्ट होगी। तो इस हिसाब से आप एलिमिनेट कर सकते हो। हालांकि मैं ये नहीं कहता कि सारे बच्चे ये कर पाएंगे, लेकिन मे बी जो साइंस बैकग्राउंड के होंगे उनको थोड़ी सी एज रहती है इसके अंदर डेफिनेटली, और वो uh, हर एक बच्चे को अपने हिसाब से रहती है, जो उसकी बैकग्राउंड है उसके हिसाब से उसको उस फील्ड के अंदर एज रहती है, तो वो मे बी थोड़ा इसको कवर कर पाए। अब यहाँ पे पहली स्टेटमेंट एस्टेरॉइड वाली जो अगर हम देखें 50 इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके ऊपर हमने यहाँ पे कवर किया था। ये देखो, ये सिस्टम मैंने आपको समझाया था। इसके अलावा दोस्तों अगर जो पेड कोर्स है, पेड कोर्स के अंदर मैंने आपको सारी ये टेक्निक जो को ऑर्बिटल मेथड ऑर्बिट के अंदर कैसे आता है, मिशन शक्ति के अंदर समझाई थी। यहाँ पे उसके बाद जो ट्रीटी हुई थी, आउटर स्पेस ट्रीटी हुई थी, इसी के कारण 1960 से लेके 1968 तक यूएसएसआर ने ये काम किया था। अब चाइना की वजह से न्यूज़ में है। <coughs> बेसिकली क्या है <coughs> कि जैसे रडार है उसको डिटेक्ट करती है, यहाँ पे क्या था ऑर्बिट के अंदर मिसाइल आप ले गए। चाइना यहाँ पे जो न्यूज़ में था कि ऐसा है कि चाइना हाइपरसोनिक मिसाइल बना रहा है जो बहुत तेज़ी से आएगी, और उसके बाद आप एकदम से वहाँ पे अर्थ के ऊपर कोई भी टारगेट जो आपने करना है उसको ऊपर टारगेट कर सकते हो, और ये इसको डिटेक्ट करना ही बहुत मुश्किल है। नॉर्मली बैलिस्टिक मिसाइल ऐसे चलती है तो इसको डिटेक्ट कर सकते हैं, इंटरसेप्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ से ऑर्बिट से आपने घुमा दी ऑर्बिट के अंदर, बाद में आपने डी ऑर्बिट कर दी और सीधी वो नीचे आ जाएगी। तो इसको डिटेक्ट करना बहुत मुश्किल है और ये बहुत एक फ्यूचर के अंदर जो यहाँ पे डिफ़िकल्ट हो सकती है, मतलब वॉर जो है और कम्प्लेक्स हो सकती है, उसके कंटेक्स्ट के अंदर न्यूज़ में था। ओके, सो यहाँ पे अभी चाइना में है, लेकिन वहाँ पे जो जब आउटर स्पेस ट्रीटी हुई तो उसी टाइम के ऊपर, ये उसी टाइम के ऊपर न्यूज़ में था। ये हमने बेसिक के अंदर कवर किया है, बट अगेन क्या हमने बेसिक के अंदर ये पूरी जो टर्म है, है ना, बम्बार्डमेंट सिस्टम, ये कवर की है? ये नहीं कवर की, टू बी ऑनेस्ट। तो आप यहाँ पे एलिमिनेट करते तो इन्फॉर्मेशन से आप एक सही आंसर की तरफ बढ़ सकते थे, बट अगेन एग्जाम के अंदर जैसे आपको पता है प्रेशर होता है, तो बहुत से स्टूडेंट जो हैं एक कई बार इतना टाइम भी नहीं होता, शायद ये देखा यार ये तो हमने कहीं देखा नहीं, इसको छोड़ दिया तो निकल जाते हैं आगे। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं और हर एक के साथ होती हैं, हमारे साथ भी होती थी, बट साइंस एंड टेक के अंदर ठीक रहता था, बाकी सब्जेक्ट के अंदर जैसे पॉलिटी हिस्ट्री, तो वहाँ पे हमारे साथ दिक्कत आती थी क्योंकि लॉजिक नहीं लगता है ना, दूसरे फील्ड वाला स्टूडेंट है, लॉजिक लगाना मुश्किल हो जाता है। ओके, तो ये उसके बारे में इन्फॉर्मेशन है। Then easy question था, क्यूबिट क्वांटम कंप्यूटिंग। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये हमारा पेड लेक्चर है, उसके अंदर क्यूबिट है, मिक्स्ड स्टेट, मतलब नॉर्मली हम क्या सोचते हैं कि या जीरो के अंदर मूव करेगा वन के अंदर, जो क्वांटम है वो मिक्स के अंदर मत है, मतलब एक टाइप पे जीरो है, एक पे वन है और एक पे दोनों है। अब इसकी मैंने एग्जांपल यूट्यूब पे लेक्चर पे भी एक बार दी थी, ये वाली एग्जांपल क्वांटम कंप्यूटिंग कि मतलब कंप्यूटर और आप गेम खेल रहे हो, तो ये सच में है बेसिकली, उन्होंने एक एग्जांपल ये पेश की थी, वहीं से स्क्रीनशॉट लिया था मैंने। आईबीएम ने मेरे ख्याल से ये एक लेक्चर था उनका, वहाँ से मैंने लिया कि अब बोलते हैं कि अगर हेड आया तो कंप्यूटर जीता, टेल आए तो बाकी जो लोग हैं आम जनता है वो जीती, तो ये कंपटीशन हो जाता है स्टूडेंट और कंप्यूटर के बीच में। तो यहाँ जब रिजल्ट आता है, जो नॉर्मल कंप्यूटर अपना वो 47% जीतता है और जो प्लेयर्स हैं बाकी हैं वो 53% जीतते हैं, तो कंप्यूटर ऑलमोस्ट मतलब इक्वल ही रहता है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है। अब यहाँ पे क्वांटम के साथ इन्होंने पंगा ले लिया। क्वांटम को कहते हैं हम फिर टॉस करेंगे, अगर हेड आया तो तू जीता, टेल आया तो मैं। लेकिन इस चक्कर में क्वांटम जो 97% जीता है और जनता जो 3%। और ये भी उन्होंने बोला कि कंप्यूटर के अंदर कोई दिक्कत है जिसकी वजह से ये 3% जनता जीत रही है, अदरवाइज नहीं जीत सकती थी। रीज़न क्या है? अब जैसे मान लो हेड है, या तो जैसे कंप्यूटर ने भी टॉस किया, या तो हेड आएगा या टेल आएगा, है ना, और जब फाइनल रिजल्ट आएगा कितने हेड हैं कितने टेल वो काउंट हो गए। लेकिन जब क्वांटम के ऊपर बात आती है तो क्वांटम ना जब टॉस करता है ना ही हेड के अंदर कन्वर्ट होता है ना ही टेल के अंदर, वो बेसिकली इस मिक्स्ड स्टेट के अंदर होता है, मतलब हाफ हेड है हाफ टेल, और जब रिजल्ट पेश करना है तो उसको पता है कि उसका टारगेट क्या है, टेल। तो ये सारा मिक्स जो है ये हेड टेल ये एकदम से टेल बन जाता है, जिसकी वजह से इसका हारना मुश्किल है। तो ये मैंने एग्जांपल दी थी because otherwise ये बहुत कॉम्प्लेक्स चीज़ है, समझनी डिफिकल्ट है। तो यहाँ पे ये इसके बारे में इन्फॉर्मेशन थी। अब बात करते हैं दोस्तों कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया शॉर्ट रेंज टेक्नोलॉजी, पहला CCTV, then RFID, then wireless local area network.
अब यहाँ पे हमारे पास दो इन्फॉर्मेशन तो है, है ना, रेडियो फ्रिक्वेंसी है जो नियर फील्ड से लेके हाई तक जाती है। अगर दोनों साइड बैटरी ऑपरेटेड हो जाए तो उसकी रेंज हम बढ़ा सकते हैं। ये हमने आर एफ आई डी पढ़ा है। कहाँ पे पढ़ा है दोस्तों? यहाँ पे पढ़ा है, ठीक है, एक मैराथन सेशन के अंदर पढ़ा है हमने, तो रिसेंटली जो 50 टॉपिक उसके अंदर पढ़ा है, ठीक है, एंड देन पेड के अंदर पढ़ा है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो रिसेंटली हमने एक लेक्चर लिया था जहाँ पे आर एफ आई डी की मैंने आपको क्लासिफिकेशन सारी बताई थी मैराथन सेशन के अंदर। और मैराथन के अंदर ही UPSC प्रीवियस ईयर एक क्वेश्चन था जहां पे वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क का यूज़ किया गया था ब्लूटूथ के साथ। तो यहाँ पे मैंने लोकल एरिया नेटवर्क का बताया था कि जो छोटे छोटे ब्लूटूथ हो गया, जो वाईफाई हो गया, लोकल लेवल के ऊपर उनको लोकल एरिया नेटवर्क के अंदर हम जनरली इंक्लूड करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको प्रीवियस ईयर से ही ये टर्म दोबारा उठाई गई है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो wireless local area network and then radio frequency, ये दोनों तो मेरे पास ठीक है। तो अपने पास या तो ये बचता है या फिर ये बचता है। तो यहाँ पे अगर देखें सीसीटीवी बहुत ज़्यादा इनकी रेंज नहीं होती, मोबाइल के थ्रू आप इंटरनेट के थ्रू दूर जा सकते हो, बट यहाँ पे नॉर्मली ये जो है शॉर्ट रेंज के अंदर रहते हैं, तो मोस्ट प्रोबेबल आंसर अपना यहाँ पे डी बनता है, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों आगे क्वेश्चन की, बायोफिल्म के ऊपर क्या हमने कवर किया, नहीं कवर किया, ठीक है। तो क्या आपने इसको सॉल्व कर सकते थे, मे बी और मे नॉट, ठीक है। तो यहाँ पे पता नहीं कि आपके जो स्टूडेंट जो जिन्होंने एन सी ई आर टी वगैरह पढ़ी हो, बायोफिल्म का कहीं जिक्र सुना हो, वो हो सकते हैं सॉल्व कर सकते हैं। और लेकिन कुछ अगर मैराथन सेशन के अंदर मैंने बोला था कि अगर आपको चांस लेना है, है ना, अगर आपको चांस लेना है, मतलब कि आपको लगता है कि यार अगर मैंने इसको नहीं अटैम्प्ट किया तो मेरे वैसे ही बहुत मार्क्स कम है, तो उसका सिनेरियो के अंदर हम क्या यूज़ करते हैं। मैंने मैराथन सेशन के अंदर आपको दो तीन चीज़ें बताई थी। क्या क्या बताई थी कि एक तो कि कुछ एक्सट्रीम स्टेटमेंट हो, साइंस एंड टेक के अंदर ये बहुत डिफिकल्ट होता है कि आपको किसी चीज़ को एलिमिनेट करना, ठीक है। एलिमिनेट जो एक्सट्रीम होता है उसके चांसेस ज़्यादा होते हैं, लेकिन जो नॉर्मल होता है वो ठीक रहता है। हालांकि ऐसा ज़रूरी नहीं है, बट चांसेस है क्योंकि हमने चांस लेना है। <coughs> दूसरा मैंने आपको बोला था कि एग्जामिनर पॉइंट ऑफ व्यू से आपने सोचना है कि जब एग्जामिनर ने ये क्वेश्चन फ्रेम किया तो क्या उसने ये देखा होगा कि दुनिया की सारी किताबें पढ़ी होगी जिसके बेस के ऊपर ये स्टेटमेंट बना रहा है। तो ये दो तीन चीज़ें हैं जो हमने मैराथन सेशन के अंदर मैंने बोला था कि साइंस एंड टेक के क्वेश्चन आप कैसे अटेम्प्ट कर सकते हो। बट हाँ, मैंने ये भी बोला था कि ऐसा नहीं हो सकता कि ये 110% या 100% सही हो, लेकिन हाँ अगर चांस लेना है तो आप ले सकते हो। आप ये मान सकते हो कि 60% चांस सही होने के हैं, 40% गलत होने के हैं, तो इतनी आप रेशो ले सकते हो। तो उससे हम 50-50 के ऊपर जाते हैं तो ये तो 60-40 होता है।
बायोफिल्म्स बेसिकली माइक्रो ऑर्गेनिज्म एक लेयर बनाते हैं अपनी प्रोटेक्शन के लिए, एक जैकेट समझो उनकी, ठीक है दोस्तों। प्लाक जम जाता है मुंह के अंदर, है ना, तो वो भी है माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ऊपर एक लेयर बनाते हैं, कई बार पॉलीसेकेराइड की होती है, तो जिसकी वजह से क्या करते हैं वो अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं और केरीज दांतों में करते रहते हैं। और ये बहुत जगह होती है, फूड से लेके हर जगह के ऊपर स्लाइम लेयर एक बन जाती है। सो बायोफिल्म्स अगर किसी को आइडिया था, can form, can form, can exhibit antibiotic. जब मैंने एंटीबायोटिक खाई तो मैंने बैक्टीरिया के अगेंस्ट गया, लेकिन वो लेयर जो है उनको प्रोटेक्शन देती है। सो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस के भी बहुत ज़्यादा इनसे बढ़ता है। <coughs> तो यहाँ पे अगर आप कोई तुक्का लगाता तो उसका तुक्का लग जाता, लेकिन जैसे मेरा लगा है, मैंने आपके सामने लगाया, बट क्या वो वही लगाता जिसको लगता कि यार हमने अटैम्प्ट इसको करना है। तो <coughs> हमने नहीं कवर किया, डेफिनेटली नहीं किया, लेकिन कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो हर एक को ज़रूरत नहीं है सॉल्व करने की। अगर आपके वैसे ही आंसर आपने क्वेश्चन अटैम्प्ट किया, आपको लगता है कि हमारे ठीक ठाक बन रहे हैं, तो फिर ज़रूरत नहीं है, ठीक है दोस्तों। ओके, तो ये है दोस्तों, तो उसके बारे में इन्फॉर्मेशन। अब ये न्यूज़ में क्यों था, तो यहाँ पे अगर हम देखें माइक्रो प्लास्टिक सीवेज, यहाँ पे अगर आप माइक्रो प्लास्टिक बायोफिल्म की बात यहाँ पे बेसिकली की गई है, ट्वेंटी सेवन्थ मार्च दो हज़ार इक्कीस के अंदर यहाँ पे टॉपिक आया था, लेकिन बहुत ज़्यादा इसके अंदर बायोफिल्म इस जो एंगल से जो क्वेश्चन है इसके ऊपर फोकस नहीं किया गया। सो यहाँ पे आपको ध्यान देना है। अब बात करते हैं प्रोबायोटिक्स की। अगेन जो बेसिक साइंस का क्वेश्चन है, बेसिक साइंस के ऊपर हमने इस बार कोशिश की, बहुत से शॉर्ट्स बनाए बेसिक साइंस के ऊपर कि इसको किसी न किसी तरीके से कवर किया जाए, तो लेकिन क्योंकि बहुत से टॉपिक होते हैं जनरल, तो हम सारे नहीं कर पाए, उनमें से ये भी एक है। लेकिन हाँ, आपकी एन सी ई आर टी के अंदर इसके बारे में जिक्र है और आपने डेली लाइफ के अंदर इसका काफ़ी यूज़ होगा। हमने ट्रांसफैट से लेके बाकी सारी चीज़ें कवर कर दी, प्रोबायोटिक्स के ऊपर बात नहीं की। तो क्या हम इसको सॉल्व कर सकते थे? अगेन वही चीज़ है। अगर आप सेकंड जो स्टेटमेंट देखोगे, probiotics are found in food we ingest but they do not naturally occur in our gut. Now probiotics क्या है? गुड बैक्टीरिया। अगर मैं सिंपल एग्जांपल लूँ या माइक्रो ऑर्गेनिज्म है ना, micro organism in fact bacteria और ईस्ट, ठीक है दोस्तों। अब गुड बैक्टीरिया है, क्या ये हमारी बॉडी के अंदर नहीं है? अगर नहीं है it means कि हमें सारी ज़िंदगी <coughs> ये बाहर से लेने पड़ेंगे। जैसे बहुत से एसेंशियल विटामिन होते हैं, बहुत से एसेंशियल अगर मैं न्यूट्रेंट होते हैं ना, सो बाहर से हम लेते हैं, हमारी बॉडी इतना ज़्यादा जनरेट नहीं करती। तो it means कि अगर ये गुड बैक्टीरिया जो हैं नेचुरली हमारी बॉडी के अंदर नहीं होते तो हमें बाहर से लेने होंगे। हमने ये तो बहुत बार जिक्र किया है बॉडी के अंदर कि हमारी बॉडी के अंदर गुड एंड बैड बैक्टीरिया है। जब गुड बैक्टीरिया का अमाउंट कम होता है तो हम जैसे एंटेरोजर्मिया वगैरह हम पीते हैं, बट ये नहीं जिक्र किया प्रोबायोटिक्स के अंदर कि हाँ इतनी डिटेल में, ठीक है। सो ये क्वेश्चन हमें हमने नहीं कवर किया, तो क्या इसको बच्चों ने, मैं अब देख रहा हूँ कि कुछ स्टूडेंट ने अटेम्प्ट किया है, उन्होंने किस लॉजिक से अटेम्प्ट किया ये मैं आपको बता रहा हूँ।
तो यहाँ पे एक एक्सट्रीम स्टेटमेंट है जो उन्होंने गलत की है, उन्होंने बोला ये स्टेटमेंट गलत नहीं हो सकती और ये बात उनकी ठीक है, सॉरी सही नहीं हो सकती, तो ये बात ठीक है। सो सेकंड स्टेटमेंट को मैं एलिमिनेट करता हूँ तो मेरे पास बचता है one, one and three. First statement के बारे में मैं डिस्कस नहीं करूँगा because यहाँ पे हमें मिल रहा है, ठीक है। बात आती है थर्ड की। बहुत से लैक्टोज जो है डाइजेस्टिंग बैक्टीरिया है, है ना, जब हम बात करते हैं बैक्टीरिया प्रोबायोटिक की तो बैक्टीरिया के अलग अलग टाइप के हो सकते हैं। तो जो लैक्टोज को डाइजेस्ट करते हैं, क्योंकि बेसिकली अगर मैं देखूं इसकी बात करूं लैक्टोज इंटॉलरेंस की, कि हमारी बॉडी के अंदर जैसे बहुत से बच्चे मिल्क प्रोडक्ट लेते हैं लेकिन वो ब्रेक डाउन नहीं होता, तो वहाँ पे क्या है लैक्टोज डाइजेस्टिंग बैक्टीरिया बहुत बहुत आते हैं जिनसे मिलके प्रोबायोटिक बनते हैं और वो पीते हैं और उसको वो डाइजेस्ट कर देती है। सो थर्ड स्टेटमेंट जो है वो ठीक है। सो अपने पास जो आंसर आता है वो आता है वन एंड थ्री, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे क्यों ये न्यूज़ में क्या था, बिल्कुल था इलेवेंथ फेब 2022 के अंदर यहाँ पे नेक्स्ट जनरेशन प्रोबायोटिक की बात की गई है पीआईबी के ऊपर। मेरा कहने का मतलब ये है कि जब आप कोई भी चीज़, जैसे आपने कोई वीडियोस देखते हो कि ठीक है हमने आ, कोई करंट अफेयर की वीडियो देख रहे हो या कोई भी वीडियो, उसके साथ साथ आपको न्यूज़पेपर या पीआईबी वगैरह देखने हैं। न्यूज़पेपर आप डेली देख सकते हो, पीआईबी आप हो सकता है कि वीक एक हफ्ते के अंदर एक बार देख लो, because उससे क्या होता है कुछ टॉपिक है आपको पूरी इन्फॉर्मेशन याद नहीं रखनी होती, लेकिन हाँ आपको देखना होता है कि इसके बारे में क्या हमने पता पता है या हमने पढ़ा है। तो ऐसी कुछ चीज़ें हैं, जैसे अभी बायोफिल्म के ऊपर या प्रोबायोटिक के ऊपर क्वेश्चन है, सांस के ऊपर क्वेश्चन है, रिसेंटली था बट वो पता नहीं अब UPSC उसके ऊपर क्या अपना रुख रखती है, बट वो तो देखने वाली बात होगी because हम UPSC से ऊपर नहीं है और UPSC तो आपको पता है कि आंसर की निकाल ए बी सी डी कर देती है, उसके बाद एक्सप्लेनेशन की बात वहाँ पे होती नहीं। तो फिर बच्चे पूछते हैं कि सर आप एक्सप्लेन करो, हम कैसे करते हैं, है ना, कई बार ऐसे आंसर होते हैं। लेकिन अगर आप देखोगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाला एक बार क्वेश्चन आया था, वो थोड़ा सा उसके अंदर ऑल ऑफ the above भी था, है ना, तो वहाँ पे UPSC दो तीन क्वेश्चन थे जिसके ऊपर काफ़ी क्रिटिसिज्म हुआ था। इस बार उसने उससे बच गई है, <coughs> थोड़ा सा बच गई है because इस बार उसने अगर मान लीजिए ऑप्शन दिए हैं किसी के अंदर ऑल ऑफ the above दिया है तो वो आंसर बनता है, अदरवाइज वो उसने थोड़ी सी कोशिश की है कि ऐसे क्वेश्चन ना डाले जाए या फिर ऑप्शन वहाँ से एक उड़ा दिया जाए, मतलब ऑल ऑफ the above नहीं दिया तो आपको जो बेस्ट सूटेबल है वो पिक करना है। तो अभी बात करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की, लास्ट ईयर भी क्वेश्चन आया इसके ऊपर। तो यहाँ पे सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने प्रोड्यूस किया कोविड नाइन्टीन कोविशील्ड जो M R N A technology के ऊपर है, इसको हमने बहुत बार डिस्कस किया है। स्पुतनिक फाइव जो है वेक्टर बेस्ड है, कोवैक्सीन जो है इनएक्टिवेटेड है। तो यहाँ पे ये ईजी था, ईजी इसलिए था because हमने कवर किया और एक बार नहीं, इसको काफ़ी बार किया है। मैं बताता हूँ आपको कहाँ कहाँ पे है। आपको मिलेगा ये अभी रिसेंटली जो फिफ्टी टॉपिक्स जो साइंस एंड टेक के हुए, तो पहले ही मैंने वायरल वेक्टर वैक्सीन यहाँ पे डिस्कस किया था, सारी वैक्सीन मैंने डिस्कस की थी। उसी की सेकंड स्लाइड है इनएक्टिवेटेड वैक्सीन, तो यहाँ पे कोवैक्सीन का आपको नाम दिखेगा। इसके अलावा कोवैक्सीन जो है इनएक्टिवेटेड वैक्सीन, ये पेड कोर्स के अंदर हमने कवर किया। इसके अलावा टू वेक्टर वैक्सीन, ये लास्ट ईयर फिफ्टी टॉपिक के अंदर कवर किया था। इस साल जो है रिसेंटली मैंने इसको पेड लेक्चर के अंदर भी डिटेल में कवर किया। तो स्पुतनिक फाइव आप देखोगे ऊपर ही लिखा हुआ है, टू वेक्टर वैक्सीन है। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो Sputnik five vaccine vector based platform है, कोवैक्सीन का अपने पास रिजल्ट आ गया, कोविशील्ड एमआरएनए बेस्ड नहीं है। <coughs> यहाँ पे आपको एक एलिमिनेट करनी है तो <coughs> अपना बी आंसर आ जाता है। ओके, सो ये कुछ थे। अब बात करते हैं then next question की। If a major solar storm reaches earth, which among the following possible effect of the on the earth, क्या क्या इफेक्ट हो सकता है? सोलर स्टॉर्म बेसिकली हमने कवर किया जब, तो मैंने बताया आपको कि फोटोस्फीयर के ऊपर अगर मैं बात करूँ, जैसे सन है, सन के ऊपर क्या होता है, कुछ एरियाज जो हैं वो उसके अंदर क्या होता है कि जो नीचे से जो हीट आती है उसको बंद हो जाती है उस एरिया से, मैग्नेटिक फील्ड की रीऑर्गेनाइजेशन की वजह से। अब उसकी वजह से जब वो दोबारा थोड़े से उसके अंदर डिस्टर्बेंस आती है, एकदम से ब्लास्ट होता है, जिसकी वजह से सोलर फ्लेयर से लेके कोरोनल मास इजेक्शन वगैरह ये सारे वहाँ पर रिलीज होते हैं। तो इसका कंसेप्ट हमने पढ़ा। अब उसका इम्पैक्ट अर्थ के ऊपर बहुत होता है, अरोरा वगैरह हमें देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा? तो अगर हम देखें जीपीएससी नेविगेशन सिस्टम, तो जीपीएस के ऊपर क्या इम्पैक्ट कर, करेगा। पावर ग्रिड है, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क आ गया सुनामी, वो भी इक्वेटोरियल रीजन के अंदर। Then auroras, ठीक है, फॉरेस्ट फायर, ठीक है, मैं मानता हूँ कि इसको देखते हैं हम, है ना। Orbits disturb satellite, satellite disturbance, ठीक है। सो यहाँ पे अगर मैं सीधा सीधा जाऊँ तो मुझे ये दो तीन चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। Short wave radio communication, aircraft, ठीक है। तो अब मुझे मेरे जो माइंड में आया, जो जहाँ पे मुझे लगता है कि हाँ यार कुछ गड़बड़ हो सकती है, या तो फिफ्थ के अंदर या सेकंड के अंदर। अब यहाँ पे क्या हमने इसको कवर किया है, हमने डेफिनेटली इसको कवर किया है, तो अभी हम बताते हैं। तो यहाँ पे जो आंसर है कि सुनामी देखने को मिलेगी, ऐसा कुछ long term impact forest fire हो सकता है मे बी, ठीक है, <clears throat> different study देखने पड़ेगी, बट इमीडिएट इम्पैक्ट वहाँ पे कुछ देखने को हमें नहीं मिलता। सो चांसेस है, स्पेशली अगर सुनामी की बात करें, UPSC ने इक्वेटोरियल रीजन की बात की है, थोड़ा सा सेफ साइड को वो खेला है। तो अगर यहाँ पे देखें मोस्ट सूटेबल फिर अपने पास कौन सा बचता है, वो है one three four six seven. अगर मैं फाइव को थोड़ा सा लीनिएट भी लूँ कि हाँ यार, लेकिन फाइव के अंदर भी थोड़ा सा लीनिएट नहीं, UPSC ने थोड़ा सा यहाँ पे over much of the planet की बात की है, तो लेकिन इसी तरह over much of the auroras की है, है ना। कुड अकर तो अरोरा जो है वो थोड़ा सा हो सकता है, उसके चांसेस है बाहर वाली साइड के ऊपर, but forest fire much of the planet, क्योंकि ये कहना बहुत ही मतलब डिफिकल्ट है, मच ऑफ the planet, तो UPSC ने थोड़ा सा इसको और एक्सट्रीम कर दिया स्टेटमेंट को। सो, यहाँ पे हमने कवर किया है दोस्तों, ये है दस फेब दो हज़ार बाईस, तो यहाँ पे स्पेस एक्स की वजह से ये न्यूज़ में था। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इफेक्ट ऑन अर्थ की स्लाइड के ऊपर <clears throat> एयरक्राफ्ट ये पूछा गया, पावर ग्रिड ये पूछा गया, जीपीएस ये पूछा गया, अरोरास ये पूछा गया, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा रेडियो सैटेलाइट ये सारा पूछा गया। तो यहाँ पे हमें सारी स्टेटमेंट इसके अंदर मिलती हैं, जीपीएस मिल जाता है, <coughs> पावर ग्रिड मिल जाता है, <coughs> अरोरास तो इसी की वजह तो है ही है, तो then satellite वो मिल जाता है, ठीक है, एयरक्राफ्ट ये भी मिल जाता है। तो ये सारे ऑप्शन हमें मिल जाते हैं जो इसके अंदर दिए हुए हैं। ना हमें सुनामी वाला मिलता है ना फॉरेस्ट वाला। अब बात आती है इक्वेटोरियल रीजन की, है ना। अब सुनामी वाले को मुझे एलिमिनेट करना है तो और क्या तरीका है। तो यहाँ पे इसी लेक्चर के अंदर हमने एक क्वेश्चन किया था। यहाँ पे अगर आप देखोगे the impact of solar storm is more at lower latitude than higher, ठीक है, ये स्टेटमेंट डाली थी जो उल्टी स्टेटमेंट थी, ठीक है दोस्तों। सो बेसिकली ये स्टेटमेंट गलत थी, हायर लैटिट्यूड के ऊपर ज़्यादा इंपैक्ट देखने को मिला। न्यूजीलैंड की मैंने आपको एक एग्जांपल दी थी इसके अंदर। सो, यहाँ से इक्वेटोरियल के अंदर जो है स्पेसिफिक किया है, तो यहाँ पे स्टेटमेंट थोड़ी सी हमें हिंट देती है कि ये गलत होने के चांसेस हैं। अगेन कोई भी आंसर हम जो यहाँ पे बता रहे हैं, ये ऐसा नहीं है कि यहाँ पे इसके ऊपर मोहर लगी कि इसको कोई गलत नहीं कर सकता। UPSC है जो अपनी फाइनल आंसर की बनाएगी वही फाइनल होंगे, बट हम यहाँ पे एक अप्रोच देख रहे हैं कि जो हमारे पास सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है <coughs> उसके हिसाब से क्या आंसर बनते हैं। बाकी UPSC देखेगी वो उसने क्या देना है, है ना, तो हमें उसके ऊपर बहुत ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो यहाँ पे अगर बात करते दोस्तों, ये था आर्टिकल न्यूज़पेपर के अंदर आया, तो इसके बारे में हम सारी इन्फॉर्मेशन हमने ये सारी डिस्कस की थी। अब बात करते हैं non fungible token. First statement है they enable represent digital representation of physical asset. एक स्टेटमेंट ये मुझे दिक्कत दे रही है कि भाई क्या है, they unique cryptography token as they exist in blockchain. तो दूसरी मेरे पास स्टेटमेंट है blockchain. They can be traded और एक्सचेंज्ड एट इक्विवेलेंसी। तीसरी स्टेटमेंट ये मेरा, तो तीन स्टेटमेंट के बेस के ऊपर ये अपना क्वेश्चन है। तो यहाँ पे अगर देखें तो मोस्ट प्रॉबेबल आंसर बनता है वन एंड टू, ठीक है। अब ये कैसे बनता है इसको देखते हैं। अब यहाँ पे क्या हमने कवर किया था, डेफिनेटली किया था फिफ्टी टॉपिक के अंदर आपको नॉन फंजिबल टोकन के ऊपर ये आपको आर्टिकल मिलेगा। यहाँ पे जो मैंने डिस्कशन की थी <coughs> मैंने आपको लक्ष्मीकांत और पेंटिंग की दो एग्जांपल दी थी, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे देखें तो नॉन फंजिबल टोकन क्या पेड के अंदर किया है? यस, डेफिनेटली पेड के अंदर भी इसको कवर किया हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे अगर बात करें नॉन फंजिबल टोकन बेसिकली है क्या कि आपकी रिप्रेजेंटेशन है, कोई भी मान लीजिए चीज़ है, जैसे हम यहाँ पे आपका एक फ़ोटोज़ वीडियोस ये सारी चीज़ें हैं, ये तो डिजिटल चीज़ें हैं, लेकिन हमने <coughs> डिजिटल चीज़ें जब हमने एग्जांपल ली कि लक्ष्मीकांत एंड पेंटिंग की एग्जांपल, ये तो आपने आम सुना होगा कि painting and all these thing ये बनती है, ठीक है। तो वहाँ पे अगर हम देखें बात तो हमें ये समझ आता है कि अभी तक जो एग्जांपल हमने ज़्यादातर न्यूज़ में भी सुनी है वो डिजिटल है, फिजिकल के ऊपर बात हमने ज़्यादा की नहीं, ठीक है। एग्जांपल ली बट उस एग्जांपल से आप हो सकता है एग्जाम के अंदर अंडर प्रेशर आपको वो ना याद हो या कुछ ऐसा।
तो यहाँ पे है क्या कि आपने ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी यूज़ की, उसके थ्रू आपने एक जो सिस्टम है, जो कोई भी चीज़ है, उसका आपने टोकनाइजेशन कर दी, नॉन फंजिबल टोकन। अब इसके अंदर होता क्या कि जैसे मान लीजिए कोई पोस्टर है मूवी का, जो मैंने एग्जांपल वहाँ पे भी दी थी कि वो अभी तो सारे यूज़ कर रहे हैं, लेकिन जिसने क्रिएट किया अगर वो अपने नाम पे उसको कर लेता है तो फिर अगर किसी और ने यूज़ करना है तो उसको बाय करना पड़ेगा। एक तो ऑनर का पता चल जाता है, इससे बहुत सी चीज़ें जो है आप बेच बाच सकते हो। लेकिन इस साल जो है नॉन फंजिबल टोकन जो है वो बेसिकली फिजिकल एसेट के कारण न्यूज़ में था। फिजिकल एसेट के अंदर क्या था कि आपको जो बहुत सी चीज़ें हैं, जैसे आपकी प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी को आपने टोकनाइजेशन करवाया, प्रॉपर्टी आपके नाम पे ही है, तो आपने क्या किया, मान लीजिए दो चार लोग हैं, उनके नाम पे एक प्रॉपर्टी है, तो उन्होंने टोकनाइजेशन करके अब वो एनएफटी वगैरह रख ली है अपने पास डिवाइड करके, जैसे जैसे वैल्यू बढ़ती जाएगी, अगर एक ने बेचने है वो बेच सकता है, ठीक है। सो यहाँ पे ये तरीका है। दूसरा, <clears throat> अब मान लीजिए सपोज करो एनएफटी वो किसी और ने खरीद लिया, एक शेयर की तरह एग्जांपल हो ना इसको, तो एनएफटी किसी और ने खरीद, मान लीजिए मेरे पास बीस एनएफटी है, है ना, या कुछ है प्रॉपर्टी के, मैं चाहता हूँ कि दस ये किसी को दे दूँ, दस मैंने किसी को दे दिए, लेकिन प्रॉपर्टी अभी भी मेरे नाम है, अब उनकी वैल्यू बढ़ती जा रही है, ठीक है, मेरे वालों की वैल्यू बढ़ती जा रही है उसकी भी, तो अगर मान लीजिए फ्यूचर के अंदर मुझे वो वापस चाहिए तो मुझे उसको ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं जो एनएफटी है, फिजिकल एसेट की वजह से न्यूज़ में था। तीसरी जो स्टेटमेंट है दोस्तों वो है कि जैसे मान लीजिए आपकी क्रिप्टो करेंसी की हमने एग्जांपल ली कि अगर आपके पास बिटकॉइन है, मेरे बिटकॉइन आपके बिटकॉइन को रिप्लेस कर देंगे, तो उस हिसाब से यहाँ पे बोला गया कि वो एक्सचेंज हो सकते हैं इक्विवेलेंसी के ऊपर नहीं, ये स्टेटमेंट गलत है, सो चांसेस गलत हैं इसके। तो यहाँ पे देख लेते हैं। <coughs> तो अपने पास जो हमने पढ़ा था कैसे काम करता है ये सारा पढ़ा था, हमने ये भी पढ़ा कि जो क्रिप्टो करेंसी एनएफटी से कैसे अलग है। सो क्रिप्टो करेंसी जो फंजिबल है, ठीक है, सो क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज कर सकते हो, इथीरियम की हमने एग्जांपल दी थी। एनएफटी नॉन फंजिबल है, means value of NFT is not equal to one another, है ना। <coughs> इसी के ऊपर अब हमें और पुख्ता सबूत चाहिए तो हम और पुख्ता सबूत ले लेते हैं। तो हमें अगर इन्वेस्टोपीडिया के ऊपर जाएँ तो वहाँ पे एक स्टेटमेंट है, unlike crypto currencies they can not be traded और एक्सचेंज एट इक्विवेलेंसी। सो यहीं पे स्टेटमेंट लगता है UPSC ने यहीं से उठाई है, तो ये स्टेटमेंट उसी से मैच करती है, ठीक है। सो ये हमें और मिल जाता है because हमें एक ही गलत करनी है, है ना, एक ही निकालनी है, तो वहाँ से हमें एक स्टेटमेंट हमने निकाल दी इसके अंदर। यहाँ सारी ठीक हो सकती है लेकिन सारी ऐसा कुछ है नहीं, तो यहाँ पे एक स्टेटमेंट हम एलिमिनेट कर सकते हैं। बी एंड टी सेल के बारे में ह्यूमन बॉडी के अब बहुत से बहुत से जो <laughs> बच्चे स्पेशली जो नॉन साइंस बैकग्राउंड के हैं, वो उनकी हमेशा मेरे से शिकायत रहती है कि सर आप B cell, T cell, immunity इनके बारे में बहुत बात करते हो। हमने ब्लड प्लाज्मा के ऊपर एक फ्यू मिनट सीरीज बनाई, मैंने वहाँ पे तो बहुत डिटेल में डिस्कस किया इसको। तो तो वो कहते रहते हैं कि आप अब UPSC पूछती है तो हम भी क्या करें, है ना, हमें तो पढ़ाना है। तो जो UPSC पूछेगी कल को साइंस एंड टेक पढ़ा पूछना बंद कर देगी तो हम बंद कर देंगे, तो उसमें कोई नहीं है, है ना, तो उसके ऊपर हमारा कुछ वो होता नहीं है। सो बॉडी जो है उस डिजीज़ से प्रोटेक्ट करती है, है ना। तो ये सारे काम है बी एंड टी सेल के। यहाँ पे कहाँ पे मिल सकता है, एक तो जून 2021 बहुत बार डिस्कस किया। तो मैंने क्या किया है बेसिकली रीज़न क्या है, आपको मेजोरिटी जो डी एन डी के जो लेक्चर है वहाँ पे आपको जो स्क्रीनशॉट है वो मिलता है जून जुलाई या कुछ है ना ऐसा। रीज़न उसका ये है कि उसके बाद जो है मेरे पास अगस्त तक जो है इंडेक्स था, अगस्त सितंबर तक, उसके बाद का मुझे मेरे पास इंडेक्स नहीं है कौन सा टॉपिक मैंने कहाँ, कहाँ कवर करवाया। <coughs> तो इतना सारा वो निकालना बहुत डिफिकल्ट है, तो इसीलिए तो यहाँ पे अगर आप देखोगे बी सेल की बात हुई है, टी सेल, ये सारे मैंने बात की थी। Then इसके अलावा यहाँ पे जो पेड लेक्चर है, यहाँ पे जब मैंने इम्यूनिटी पढ़ाया था तो बी सेल तो आपको देखने को मिलेगा, टी सेल ये सारे देखने को मिलेंगे। इसके अलावा blood plasma few minute series के अंदर भी हमारा इसके ऊपर आर्टिकल है। अब बात करते हैं नैनो पार्टिकल, जो मेरा फेवरेट टॉपिक रहता है हमेशा, मैं बोलता हूँ इसके ऊपर। Other than those made by human, nano particle do not exist in nature. हमने पढ़ा कि प्रोबायोटिक्स हमारे गट के अंदर नहीं होते, है ना, एक्सट्रीम। तो यहाँ पे भी क्या नैनो पार्टिकल नेचर के अंदर नहीं होते, ये बात है, ठीक है दोस्तों। तो then दो मॉडरेट स्टेटमेंट है, एक तो कॉस्मेटिक के अंदर यूज हो सकते हैं, दूसरा ह्यूमन के लिए अनसेफ है। ये तो स्टेटमेंट हमने डिस्कस की हुई है कि नैनो पार्टिकल जो है जैसे माइक्रोप्लास्टिक है, इसी तरह बॉडी के अंदर चले जा सकते हैं। जब हमने पढ़ा कार्बन नैनो ट्यूब भी पढ़ा उसके बारे में, तब भी मैंने ये डिस्कशन की थी। लेकिन फिर भी अगर हम इसके ऊपर कोई एविडेंस देखें तो यहाँ पे एक तो रिसेंटली हमने जो प्रीमिक्स था हमारा, है ना, उसके अंदर एक क्वेश्चन डाला था गोल्ड नैनो पार्टिकल के ऊपर, they can be synthesized using bacteria, fungi, algae plant. लेकिन अब फिर भी आपके दिमाग में आ सकता है कि हो सकता है नेक्स्ट ईयर ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो कि सर ये तो हम सिंथेसाइज कर रहे हैं, क्या नेचुरल नेचर के अंदर मिलते हैं? तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ये पेड लेक्चर का है, यूट्यूब के ऊपर मुझे याद नहीं कि हम मैंने ये स्लाइड आपको दिखाई है नहीं, स्टूडेंट को ज़्यादा याद रहता है मेरे से, तो वो बोल देते हैं कि सर यहाँ पे आप तो एयरबॉर्न नैनो पार्टिकल है जो हेल्थ इंपैक्ट मैं मैंने बेसिकली यहाँ पे पढ़ा रहा था इनका, ठीक है। सो वही स्टेटमेंट है कि एयरबॉर्न है और सो नेचुरल सोर्स भी है, ठीक है, एग्जिस्ट करते हैं नेचर के नेचर के अंदर। तो पहले स्टेटमेंट मैंने गलत कर दी, तो यहाँ पे अनसेफ है, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट अपनी ठीक है। सो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है तो it means यहाँ पे। अब बात आती है सेकंड की, सम मेटेलिक ऑक्साइड्स, टाइटेनियम वगैरह ये बहुत से हैं, Used in manufacture of some cosmetic, उन्होंने एक्सट्रीम नहीं बोला, सम। आपको याद है एक बार एनवायरनमेंट में क्वेश्चन आया था सम स्पीसीज सम करके, वो सारी स्टेटमेंट सही थी, कुछ हो सकते हैं। अब यहाँ पे आपको एग्जामिनर पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना था कि एग्जामिनर ने क्या दुनिया के सारे जो मेटल ऑक्साइड पढ़ लिए हैं जिसकी वजह से वो बोलता है कि ये नहीं यूज़ हो सकते, मेटल ऑक्साइड जो है कॉस्मेटिक के अंदर नहीं यूज़ हो सकते, है ना, चांसेस तो कम है। तो क्या एग्जामिनर को पता है कि दुनिया का कोई भी नैनो पार्टिकल जो है वो ह्यूमन के लिए अनसेफ नहीं है या सेफ है? ये भी एक बहुत ही वास्ट फील्ड है नैनो टेक्नोलॉजी। सो उस एंगल से अगर आप देखोगे तो ये दो स्टेटमेंट अपनी ठीक बनती है। एग्जामिनर ने इसलिए इसको एक्सट्रीम नहीं किया, अगर एक्सट्रीम करता तो स्टेटमेंट गलत हो सकती थी, ठीक है। जैसे मान लीजिए एग्जामिनर ने बोल दिया कि ऑल यहाँ पे मेटल ऑक्साइड जो है, है ना, वो <clears throat> सारी जो कॉस्मेटिक के अंदर यूज़ होते हैं या ऑल जो है कॉस्मेटिक के अंदर यूज़ होते हैं, तो वो स्टेटमेंट एक्सट्रीम होगी। तो ऐसा तो नहीं है, कुछ नहीं भी होते होंगे। Then nano particle of all commercial product enter the environment are unsafe, तो ये भी हमें, हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है कि सारे सारे चांसेस इसके ज़्यादा है कि हाँ हो सकते हैं मैं भी सारे के सारे, बट कैन भी है ना, डेफिनेटली हम नहीं कह सकते कि ये सारे के सारे जो हैं हार्मफुल है, because बहुत से जो है प्लांट वगैरह बेस्ड होते हैं तो वो तो हमारी बॉडी के अंदर वैसे भी जाते हैं। ओके ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे अगर बात करते हैं डीएनए बारकोडिंग की। डीएनए बारकोडिंग बेसिकली छोटा सेक्शन है अगर मैं बोलूँ कि डीएनए का, जिसके बेस के ऊपर हम कुछ ना कुछ चीज़ें निकालते हैं। पहला ये कहता है असेस करता है age of plant and animal, दूसरा है डिस्टिंग्विश अमंग द स्पीसीज, तीसरा है identify undesirable plant and animal in process food. ये क्वेश्चन डिफिकल्ट है डेफिनेटली, अभी तक जो मैं इसका कोई कंफर्म आंसर नहीं बता सकता बिकॉज हर एक सोर्स जो ऑफ इंफॉर्मेशन अलग अलग बोलता है। क्या हमने कवर किया, नहीं किया, ठीक है। तो अगर आपने, आपको वहाँ पे कोई आइडिया नहीं इसके बारे में, बिकॉज इसके अंदर कुछ ऐसा भी नहीं है कि हम एलिमिनेट कर दें, है ना। ये बेसिकली जो डीएनए की अगर हम टेक्नोलॉजी देखें तो स्पीसीज के अंदर जो फ़र्क है, है ना, वो बताता है, डीएनए टेस्ट वगैरह कुछ होता है, उसके बेस के ऊपर आप वहाँ पे एग्जाम के अंदर कह सकते थे सेकंड ठीक है। सो या तो ये है या ये है, तो ये वाली चीज़ें आपने एलिमिनेट कर दी। अब आपके पास बचा फिफ्टी फिफ्टी परसेंट। सो जब हम क्वेश्चन अटैम्प्ट करते हैं तो हम क्या करते हैं, पहले जो हमें डेफिनेटली आते हैं उसके बाद, उसके बाद हम रिस्क लेते हैं फिफ्टी फिफ्टी। <coughs> तो फिफ्टी फिफ्टी के अंदर आता था तो आप इसके अंदर रिस्क ले सकते थे। तो पहले तो है असेस करता है एज ऑफ प्लांट। अब यहाँ पे देखो ऑल ऑफ the above नहीं दिया बिकॉज अदरवाइज इसके ऊपर कंट्रोवर्सी होती। दूसरा है कि अनडिजायरेबल, अगर प्रोसेस्ड फूड के अंदर देखें तो कुछ आर्टिकल ऐसे हैं जो बोलते हैं कि हाँ ठीक है प्रोसेस्ड एंड रॉ मटेरियल दोनों के अंदर ये कर सकता है, कुछ बोलते हैं कि प्रोसेस्ड के अंदर ये नहीं करता, ठीक है, बिकॉज प्रोसेस्ड के अंदर जो डीएनए की वियर टीयर हो सकती है। उस स्टेटमेंट के हिसाब से अगर देखें तो डी सही है, बट अब एज का भी फैक्टर अगर हम देखें तो एज अगर आप देखोगे तो डीएनए जो है एवोल्यूशन के अंदर काफ़ी ज़्यादा डीएनए का यूज़ होता है। तो कैसे कैसे हमारा ये सारा क्रोमोसोम सिस्टम बना एवोल्यूशन के इसके ऊपर एक चैप्टर है। तो उस हिसाब से देखें तो वन एंड टू आता है। तो अब UPSC किस चीज़ को सही मानता है ये उसके ऊपर है। तो इसके अंदर दोनों हम को मान सकते हैं कि चांसेस है दोनों के ठीक होने के। बाकी UPSC के ऊपर है तो हम उसके ऊपर बात यहाँ पे इसको इतना ही रखेंगे। <coughs> ठीक है दोस्तों, तो ये अगर आप देखोगे तो यहाँ पे प्रोसेस्ड फूड है, है ना, मेथड्स are not useful, यहाँ पे ये आर्टिकल ये बताता है। आ, इस आर्टिकल की बात करूँ तो identification of both raw and processed food, तो यहाँ पे ये दोनों की बात करता है, तो हमें कुछ श्योरिटी नहीं है। तो UPSC अपने हिसाब से इसका आंसर क्या मार्क करती है, because अगर ये ऑल ऑफ the होता तो चांसेस थे वो स्टेटमेंट के ऊपर जाने के लिए, बट इसके बारे में भी कुछ खास हमारे पास इंटरनेट के ऊपर सोर्स ऑफ इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो UPSC ही बताएगी ये दोस्तों कि कौन सा इसका आंसर बनेगा। सो, अब बात करते हैं दोस्तों आगे क्या, बहुत से स्टूडेंट है कि हमने अब देखो बहुत से स्टूडेंट ऐसे होंगे कि उन्होंने क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट किया, अब लगता है कि यार हमें क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं हुए तो हमें कुछ और भी पढ़ना पड़ेगा, है ना। नहीं, ऐसा नहीं है, जो आपने पढ़ा है बस उसके ऊपर फोकस करना है। अब लेकिन ये आपको पता कैसे चलेगा, ये तो कॉन्फिडेंस देने वाली बात होगी। मैंने बोल दिया कि आपके पास आपको वही पढ़ना है, है ना, कॉन्फिडेंस है दे रहे हो आपको, तो आप दो तीन यूट्यूब वीडियो देखोगे तो <clears throat> अरे इसको छोड़ो उसको पढ़ेंगे, है ना, वहाँ से क्वेश्चन आए हैं, ऐसा नहीं होता। साइंस एंड टेक के अंदर इस बार काफ़ी क्वेश्चन आए जो हमने कवर किए, लेकिन ऐसा नहीं है कि हमने बस UPSC को हमारे सामने कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो UPSC time to time teacher से लेके स्टूडेंट सभी को मज़ा चखाती रहती है, तो ऐसा कोई बात नहीं है। सो, यहाँ पे आ, बिल्कुल हमें उसके ऊपर ऐसा नहीं करना कि हमने जो इस बार किया वो नेक्स्ट बार आएगा आएगा, ऐसा कुछ नहीं होता। तो रियलिटी को मानते हुए आपको क्या चेक करना है, आप एक चेक लिस्ट बनाओ। आप किसी दूसरे के ऊपर क्यों डिपेंड रहते हो कि मुझे क्या करना चाहिए। आपके फ्यूचर का जो डिसीजन है वो आपका होना चाहिए, ना कि दूसरे का। मैं बोलूँ कि नहीं नहीं आपको मेहनत करनी है, आप इस बार कर सकते हो कर सकते हो, आपका अंदर से मन ही नहीं है तो आप कैसे करोगे। सो, वो आपके ऊपर होना चाहिए। आप अगर बाहर मोटिवेशन ढूंढते हो, एक हफ्ते का उसकी लाइफ है, एक हफ्ते बाद वो खत्म हो जाएगा, फिर आप कहीं और ढूंढोगे, तो ये काम चलता रहता है। तो यहाँ पे एक चीज़ आपने करनी है, <clears throat> अब जो भी आपके मार्क्स हैं, अगर आपको लगता है कि कम है तो मुझे नेक्स्ट बार प्रेपरेशन करनी है, तो आपको क्या करना है, अपने नोट्स के को चेक करना है। <coughs> UPSC के अंदर जो क्वेश्चन है, जहाँ जहाँ से क्वेश्चन है अपने नोट्स के ऊपर जाना है। अगर आपने लक्ष्मीकांत बुक यूज़ की है तो आप लक्ष्मीकांत को देख सकते हो, उसके ऊपर कोई दिक्कत नहीं है। मतलब जो भी आप पढ़ते हो, चाहे वो बुक है जो आपने पढ़ी लास्ट ईयर, चाहे वो नोट्स है जो आपने लिखे हैं, ठीक है, अब उनके ऊपर आपने चेक करना है, उनके हिसाब से उनको देख के आंसर सॉल्व करना है।
अब आपने देखना है कि आपके कितने सॉल्व हो रहे हैं। अगर आपको लगता है कि ठीक है इतने हैं कि मैं ईजिली प्री क्लियर कर जाता, इतनी इन्फॉर्मेशन है इसके अंदर जो मेरे नोट्स के अंदर, तो कोई दिक्कत नहीं, आपको कुछ भी और पढ़ने की ज़रूरत नहीं। अगर आपको लगता है करंट अफेयर के अंदर थोड़ा सा कम आ रहा है तो करंट अफेयर को थोड़ा सा आपको फोकस रखने की ज़रूरत है, या कोई भी सब्जेक्ट है जिसके आपको लगता है, ठीक है। लेकिन याद रखना सब्जेक्ट स्पेसिफिक बहुत ज़्यादा नहीं जाना, क्योंकि बहुत बार क्या होता है UPSC कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछ लेती है उस सब्जेक्ट के अंदर से बाहर ही चले जाते हैं वो, तो आप ऐसा नहीं कि और कुछ पढ़ने लगो, जैसे हिस्ट्री है तो और कुछ पढ़ने लगे, नहीं, वही चीज़ें रखनी है। हर साल आते हैं, एक बार नहीं आए तो क्या दिक्कत है, ठीक है। सो यहाँ पे आपको वही सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन रखना है, और लेकिन उसको क्या वो ठीक है, ऑप्टिमम है, इसके लिए आपको चेक करना है कि UPSC के इस साल जो आपके उस सोर्स से कितने क्वेश्चन सॉल्व होते थे। अगर तो वो ठीक ठाक होते थे, it means कि आपकी दिक्कत कहाँ पे है, रिवीजन के ऊपर है, तो आपको रिवीजन के ऊपर फोकस करना है और साथ साथ में करंट अफेयर पढ़ते जाना है। बस ये कुछ चीज़ें हैं दोस्तों, इसको ध्यान में रखिएगा। तो कुछ स्टूडेंट है जो आगे तैयारी करना चाहते हैं, कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जिनकी लास्ट अटैम्प्ट होगी, तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो आपने और बहुत से चांसेस है, आपको एक अच्छा इंसान बनाती है UPSC, आपके सामने एक अच्छा इंसान ये बैठा है तो हमें भी बनाया है ना, तो वो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आता है, ज़िंदगी ख़त्म नहीं होती। तो अब मुझसे पूछो कि ठीक है यहाँ पे मज़ा आ रहा है, ठीक है पढ़ाने से, मेरा तो स्टार्टिंग से ही इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट रहता था, ठीक है। तो बहुत सी चीज़ें हैं, लाइफ हमें अलग अलग चीज़ें सिखाती है। तो मिलते हैं next time, thank you very much.